Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग rc coupled amplifier के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को नोट्स के साथ में, working के साथ में, एप्लीकेशंस के साथ में डिटेल में समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं आरसी कपल्ड का मतलब क्या है। आरसी का मतलब होता है resistance capacitance, resistance capacitance coupled amplifier इसको हम लोग बोलते हैं। अब ये जो होता है वो एक मल्टी स्टेज amplifier होता है। मल्टी स्टेज का मतलब कि इसके कई सारे स्टेज होते हैं। पहले स्टेज पे एम्पलीफिकेशन होगा, फिर दूसरे स्टेज पे एम्पलीफिकेशन होगा, यानी कई स्टेज पे ये सिग्नल को, वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में ये चेंज करता है। एम्पलीफिकेशन का मतलब, amplifier का मतलब क्या होता है कि जो वीक सिग्नल को स्ट्रॉन्ग सिग्नल में चेंज करे। तो ये जो होता है ये मल्टी स्टेज amplifier होता है, rc coupled amplifier. मतलब ये कई सारे स्टेज में सिग्नल को एम्पलीफाई करता जाता है, करता जाता है, इसीलिए एक बेहतर amplifier है। अब देखिए यहाँ के इसके जब, जब ये मल्टी स्टेज है तो इसके इंडिविजुअल स्टेज होंगे, मतलब भाई ये मल्टी स्टेज है ना तो इसका एक एक स्टेज होगा कुछ ना कुछ। तो इसका जो एक एक स्टेज होता है वो जो होता है वो रेजिस्टर्स और कैपेसिटर्स से मिलके बनाया जाता है। बहुत ही सिंपल इसका स्ट्रक्चर होता है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता है। कुछ रेजिस्टर होना चाहिए, कुछ कैपेसिटर होना चाहिए आपके पास और ट्रांजिस्टर होना चाहिए, तो आप आरसी कपल्ड बना लेंगे। इसीलिए इसका नाम पड़ गया आरसी कपल्ड, मतलब रेजिस्टर्स और कैपेसिटर, इसी वजह से पड़ा। अब ये टू स्टेज amplifier हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्टेज भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग टू स्टेज ले रहे हैं। दो स्टेज होते हैं जिसमें हम लोग यूज़ करते हैं कॉमन एमिटर amplifier. देखिए ये एक कॉमन एमिटर, कॉमन एमिटर क्या होता है, देखिए ट्रांजिस्टर होता है हमारा बीजेटी, एमिटर बेस कलेक्टर। तो कॉमन एमिटर मतलब एमिटर जो हो वो कॉमन हो आउटपुट और इनपुट दोनों में, तो इसीलिए हम इसको कॉमन एमिटर। तो दो कॉमन एमिटर amplifier का यूज़ हम लोग करते हैं आरसी कपल्ड में, यहाँ पे दो स्टेज में। तो कॉमन एमिटर का अगर आप जानते हैं working, कॉमन एमिटर amplifier को आप समझते हैं, तो ये समझना आपके लिए बहुत ईजी होगा। यहाँ पे हम लोग कॉमन एमिटर को भी समझेंगे थोड़ा सा। अब देखिए यहाँ पे जब हम जान चुके हैं कि आरसी कपल्ड में जो होता है वो क्या होता है, कॉमन एमिटर ट्रांजिस्टर होता है, उसी से मिलके हमारा ये आरसी कपल्ड बनता है। तो इसी को हम लोग समझ लेते हैं कॉमन एमिटर amplifier को। तो ये रहा हमारा कॉमन एमिटर amplifier. अब देखिए कॉमन एमिटर amplifier में क्या होता है कि बेस टर्मिनल पे हम लोग क्या करते हैं, इनपुट देते हैं, इनपुट देते हैं और हम लोग आउटपुट लेते हैं कलेक्टर से। अब यहाँ पे एमीटर जो होता है वो कॉमन होता है दोनों में, मतलब इनपुट हम देते हैं तो एमीटर के हिसाब से, इसको हम ग्राउंड मान लेते हैं जीरो, तो जीरो के हिसाब से हम इनपुट देते हैं। और अगर आउटपुट हम लेते हैं तो कलेक्टर के हिसाब से, मतलब जीरो के हिसाब से ही हम इन, हम क्या लेते हैं, आउटपुट लेते हैं। तो ये एमीटर जो है वो हमारा इनपुट में और आउटपुट में दोनों में क्या है, कॉमन है, तो इसीलिए हम इसको कॉमन एमीटर amplifier कहते हैं। अब आपका क्वेश्चन दिमाग में ये उठ रहा होगा कि भाई कॉमन एमीटर amplifier का ही यूज़ क्यों किया जाता है, हम कॉमन बेस का भी यूज़ कर सकते हैं, कॉमन कलेक्टर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसका नंबर वन रीज़न ये है कि कॉमन एमीटर amplifier जो होता है वो गेन, जिस इसका गेन जो होता है वो पॉजिटिव होता है। क्या होता है, पॉजिटिव। भाई amplifier में गेन होना चाहिए, गेन नहीं होगा तो amplifier नहीं, amplifier किस काम का, किसी काम का नहीं।
पॉजिटिव होता है और इसका गेन जो होता है वो यूनिटी से ज़्यादा होता है, मतलब एक से ज़्यादा। अगर वीक सिग्नल है तो उसको ये क्या करेगा, हो सकता है डबल कर दे, हो सकता है ट्रिपल कर दे, कुछ भी कर सकता है ना, यूनिटी से ज़्यादा है तो यूनिटी से ज़्यादा भी इसका गेन होता है। तो इन दो रीजंस के वजह से हम लोग क्या यूज़ करते हैं, कॉमन एमीटर amplifier का यूज़ करते हैं हम लोग आरसी कपल्ड में। तो ये दो रीज़न है। अब कॉमन एमीटर के बारे में हम थोड़ा सा समझ लेते हैं तो ये हमारे लिए ईजी हो जाएगा, फिर इसके कंस्ट्रक्शन को और अच्छे से समझेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे, देखिए कॉमन एमीटर amplifier क्या होता है कि अगर मान लीजिए यहाँ पे इनपुट पे हम एक साइनोसोडल वेव देते हैं, क्या देते हैं, एक साइनोसोडल वेव, मतलब साइन वेव दे रहे हैं, तो ये आउटपुट पे क्या होगा, 180 डिग्री फेज शिफ्ट हो जाएगा इसका। इस तरीके से दे रहे हैं तो ये इस तरीके से हो जाएगा, ये इस तरीके से। देखिए यहाँ पे क्या हो गया, ये वेव इस तरीके से थी और ये वेव इस तरीके से, 180 डिग्री का क्या होता है, फेज शिफ्ट हो जाता है कॉमन एमीटर amplifier में। अब ये क्यों होता है, इसका रीज़न भी जल्दी से शॉर्ट में समझते हैं कि भैया कॉमन एमीटर amplifier 180 degree phase shift क्यों करता है। 180 डिग्री फेज शिफ्ट करता है तो इसका यूज़ भी है, ये फर्जी नहीं है, बहुत ज़्यादा यूज़ है 180 डिग्री फेज शिफ्ट का। कुछ ऐसे ऑक्सीलेटर होते हैं जो क्या, जिसमें क्या होता है कि हमारा फीडबैक वाला जो पार्ट होता है 180 डिग्री फेज शिफ्ट होता है तो ट्रांजिस्टर 180 और कर देता है, जिससे 360 हो जाता है, तो हमारा बैलेंस हो जाता है, तो इसीलिए यूज़ है इसका। तो कॉमन एमीटर में हमने आपको बताया है कि 180 डिग्री फेज शिफ्ट करता है, मतलब इनपुट अगर इस तरीके से तो आउटपुट आपको इस तरीके से मिलेगा। क्यों मिलता है इसको अच्छे से समझते हैं सबसे पहले। देखिए कॉमन एमीटर में ये देखिए, ये पॉजिटिव सप्लाई, हम पावर सप्लाई देते हैं बाहर से, भाई पावर सप्लाई भी तो देंगे, वीसीसी जैसे इसको दिया है, इसको दिया है, दोनों को, तो यहाँ पे पावर सप्लाई दिया हमने, पावर सप्लाई दिया। आउटपुट हम कलेक्टर से लेते हैं, इनपुट हम बेस पे देते हैं, किसके रिस्पेक्ट में, एमीटर के रिस्पेक्ट में। ये दोनों काम हम कर रहे हैं, ये चीज़ आप समझ चुके हैं। कलेक्टर और बेस के बीच के वोल्टेज को हम वीसीबी कह सकते हैं, कलेक्टर और एमीटर के वोल्टेज को हम वीसीई भी कह सकते हैं, कह सकते हैं, ठीक है। देखिए वी इन अगर हम मान लें कि ये पॉजिटिव ज़ीरो है अभी, और वी प्लस जो हमारा पॉजिटिव है, तो ये जो होता है एन यहाँ होता है, पी यहाँ होता है, एन यहाँ होता है, एन पी एन ट्रांजिस्टर में, तो ये पी है, ये एन है। अब देखिए एन जो है पॉजिटिव से कनेक्ट है, अगर ये ज़ीरो है तो ये मतलब स्लाइटली निगेटिव, हम इसको ज़ीरो को मान सकते हैं पॉजिटिव के हिसाब से। तो ये जो बेस और कलेक्टर है ये रिवर्स बायस में है। अगर हम इनपुट को बढ़ाएँगे तो क्या होगा, ये मतलब ये पॉजिटिव करते जाएँगे तो क्या होगा, रिवर्स बायस कैरेक्टर कम होगा इसका, बेस और कलेक्टर का रिवर्स बायस कैरेक्टर क्या होगा, कम होगा, जिससे क्या होगा, कलेक्टर करंट इंक्रीज होगी और ट्रांजिस्टर ऑन हो जाएगा। तो जब रिवर्स बायस कैरेक्टर इसका कम होगा तो कलेक्टर और एमीटर के बीच का वोल्टेज क्या होगा, ड्रॉप होगा। तो इसीलिए क्या होता है कि जब इनपुट का वोल्टेज बढ़ता है तो ये आउटपुट का वोल्टेज क्या होता है, कुछ अपोजिट वे में बिहेव करता है, इसीलिए ये सिग्नल जो होता है 180 डिग्री फेज शिफ्ट होता है। इनपुट जो है वो आउटपुट का अपोजिट तरीके से बिहेव करता है, क्योंकि भाई ये रिवर्स बायस है, तो यहाँ पे क्या होगा, जब, जब ये रिवर्स बायस कैरेक्टर क्या होगा इसका कम होता जाएगा तो कलेक्टर और एमीटर के बीच का वोल्टेज ड्रॉप होगा।
ये तो हम समझ चुके हैं एक तरीके से। अब हम लोग समझते हैं किरचॉफ लॉ से भी। किरचॉफ लॉ में देखिए यहाँ पे किरचॉफ लॉ अगर हम लिखना चाहें इस लूप के लिए तो वी आउटपुट जो होगा वो क्या होगा, V plus minus I C R C. I C जो है करंट जा रही है यहाँ पे ऐसे इन, अ, कलेक्टर करंट, और आर सी जो रजिस्टर, तो ये भी एक वोल्टेज हुआ, I R जो होता है वोल्टेज होता है। तो यहाँ पे ये हम समझ चुके हैं। अब देखिए आउटपुट और कलेक्टर करंट का रिलेशन समझिए। अगर कलेक्टर करंट इंक्रीज होगी तो आउटपुट भी बढ़ना चाहिए, बढ़ेगा भाई, लेकिन ये निगेटिव है, ये साइन देखिए आप निगेटिव है, इसीलिए 180 डिग्री फेज शिफ्ट होता है। तो ये हम समझ चुके हैं क्लियरली कि 180 डिग्री फेज शिफ्ट क्यों होता है कॉमन एमिटर amplifier में। बस ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था, तो यह समझना जरूरी था। अब हम लोग इसके कंस्ट्रक्शन को समझते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप दो हम लोग यूज़ करते हैं, अ, कॉमन एमिटर amplifier, पहला ये है, दूसरा ये है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सब क्या लगा हुआ है, रजिस्टर वगैरह ये सब क्यों लगा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, एक एक चीज़ बताऊंगा। तो सब कंस्ट्रक्शन के नोट्स पे आते हैं और इसको समझते हैं। देखिए फिगर वन में हमने कंस्ट्रक्शन को दिखाया है, ये टू स्टेज का amplifier लिया क्योंकि दो ट्रांजिस्टर है तो दो स्टेज होगा। अब देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि 180 डिग्री फेज शिफ्ट होता है, तो मान लीजिए इनपुट पे हमने कुछ इस तरीके का वेव दिया, तो यहाँ पे आउटपुट पे हमें कुछ इस तरीके का वेव मिलेगा गेन होके, क्योंकि amplifier है तो गेन देगा। फिर इस वाले पे आएगा तो ये इनपुट की तरह काम करेगा, तो अब क्या हो जाएगा, फिर से हमारा फेज शिफ्ट हो जाएगा और हमें इस तरीके से मिल जाएगा। तो यानी कि जैसा हमारा पहला वाला इनपुट था वैसा हमारा सेकंड वाला आउटपुट मिल गया। तो ये है हमारा लॉजिक कि हमारा इनपुट और आउटपुट जो है फेस में है, इसीलिए हम दो यूज़ करते हैं। समझ गए? अब आगे समझते हैं। दो स्टेज का amplifier हमने लिया है जिसका इंडिविजुअल स्टेज जो है वो कॉमन एमिटर amplifier है। इसके डिज़ाइन में क्या होता है, rc coupled amplifier के डिज़ाइन में क्या होता है कि कॉमन एमिटर amplifier का ही डिज़ाइन होता है, जिसमें रजिस्टर आर वन आर टू जो है वो बाइसिंग नेटवर्क का काम करते हैं। आर वन आर टू यहाँ पे हम लगा के क्यों इसको पावर सप्लाई दे रहे हैं, क्यों हम इस इनपुट को आर वन और are to लगा के दे रहे हैं, इसलिए क्योंकि इसको स्टेबल वोल्टेज मिले। क्या मिले? Stable voltage. आर वन और R two voltage divider network है, इसके वजह से इसको स्टेबल वोल्टेज मिलेगा और यहाँ पे स्टेबिलिटी का ख्याल रखना पड़ेगा हमें। तो ये आपने जाना कि इसलिए हमने आर वन आर टू का यूज़ किया है। बाइसिंग नेटवर्क का काम करेगा while the emitter resistor R E, R E जो है यहाँ पे ये भी हमारा क्या करेगा, वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा इसके अक्रॉस, तो इसीलिए हम इसका यूज़ करते हैं स्टेबलाइजेशन के लिए। तो ये सारी चीज़ों का यूज़ हम लोग स्टेबलाइजेशन के लिए करते हैं कि स्टेबल रहे। यहाँ पे जो सीई है वो बाईपास कैपेसिटर है। बाईपास कैपेसिटर का काम क्या होता है कि ये एसी सिग्नल को ही अलाउ करता है और डीसी को क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है, डीसी वोल्टेज को ड्रॉप करवा देता है आरई के अक्रॉस, केवल एसी को ही ये अलाउ करता है। अगर डीसी भी अलाउ हो जाएगा तो क्या होगा, सिग्नल में डिस्टॉर्शन रहेगा, वो हम नहीं चाहते हैं, एकदम क्लियर amplifier हम चाहते हैं। तो यहाँ तक हम समझ चुके हैं।
कि सी क्यों लगा है, तो सी तो आप समझ ही चुके हैं। अब फर्दर इसमें क्या लगा हुआ है, कपलिंग कैपेसिटर सी सी, मतलब भाई एक हमारा ये ट्रांजिस्टर है, तो अब ये जो है ये ट्रांजिस्टर, इससे क्या होगा कि हमारे इसका जो सेकंड का आउटपुट होगा वो इनपुट बन के इस पे जाएगा। तो ये कपलिंग, इसलिए इसको कपलिंग हम लोग कैपेसिटर भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कपलिंग कैपेसिटर, क्योंकि इससे क्या होगा, कपल हो जाएगा सिग्नल, ये जो आएगा ये इससे क्या हो जाएगा, कपल हो जाएगा। क्लियर है। ऑल्सो इंक्रीजेस द स्टेबिलिटी, ये भी स्टेबिलिटी को बढ़ाएगा, स्टेबिलिटी को मेंटेन करेगा, ये ब्लॉक करेगा डीसी को और लो रेजिस्टेंस पाथ अप्लाई करेगा एसी सिग्नल के लिए, एसी सिग्नल आराम से जा सकें। तो ये है हमारा कंस्ट्रक्शन, आई होप अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम लोग समझेंगे इसके working को, फिर फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स एवरीथिंग हम लोग समझने वाले हैं। यहाँ पे, यहाँ पे भी आर वन are to का यूज़ स्टेबलाइजेशन का, आर ई का यूज़ स्टेबलाइजेशन के लिए किया गया है। तो ये सारी चीज़ें हमने किया है। ये वी सी सी जो है ये पावर सप्लाई दे रहे हैं हम लोग, और ये इनपुट तो हम दे ही रहे हैं, ये इनपुट, फिर ये इसका आउटपुट जो है इसके इनपुट की तरह काम करेगा, ये सब समझ चुके हैं। अब working देखिए, हम लोग दो ट्रांजिस्टर ले चुके हैं, तो इसको हम कह देते हैं पहले ट्रांजिस्टर को Q1 और दूसरे ट्रांजिस्टर को हम लोग कह देते हैं Q2, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि इनपुट सिग्नल हम अप्लाई करेंगे बेस ऑफ द ट्रांजिस्टर पे, मतलब यहाँ पे हम लोग अप्लाई करेंगे स्टेज वन में Q1 पे, तो क्या होगा, एम्पलीफिकेशन होगा और 180 डिग्री का फेज शिफ्ट आएगा। ये मैं आपको समझा चुका हूँ पहले से, कॉमन एमिटर में ऐसा होता है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट आता है। तो एम्पलीफिकेशन हो गया है। अब क्या होगा, AC component of this signal is coupled to the second stage. अब ये क्या करेगा, सेकंड स्टेज पे कपल हो जाएगा, सेम प्रोसेस होगा, इसमें सेम प्रोसेस होगा, एम्पलीफिकेशन होगा, और ये क्या होगा, फेज शिफ्ट हो जाएगा इस तरीके से 180 डिग्री का। तो ये हमारा हो गया सेकंड ट्रांजिस्टर से, और हमें यहाँ पे आउटपुट मिलेगा। This is further amplified and is passed on as output of the second stage and is available at the collector terminal of Q two after being shift by 180 degree in phase. इसका मतलब 180 और 180 क्या हो गया, 360 डिग्री का फेज शिफ्ट हो गया, यानी कि जैसे पहले था वैसे बाद में हो गया है, ये आप समझ सकते हैं। This mean that output of second stage will be 360 degree out of phase with respect to the input, which in turn indicate phase of the input signal and phase of the output signal क्या है, सेम है। इनपुट और आउटपुट का फेस क्या है, सेम है। और ये बारखाउसन क्राइटेरिया भी है कि भाई या तो जीरो डिग्री का डिफरेंस हो या तो 360 डिग्री का डिफरेंस हो। In addition it is important to note that by following the pattern in figure one, one can cascade. अच्छा देखिए, यहाँ पे मैंने दो ट्रांजिस्टर का यूज़ किया, हम लोग क्या कर सकते हैं, तीन का भी यूज़ करते हैं। अगर हम तीन का यूज़ करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, फिर से पलट जाएगा सिग्नल हमारा, तो हमें फिर से ऐसा मिलेगा, फिर से ऐसा मिलेगा, तो ये हमें मिलेगा। तो आपको 180 डिग्री फेज शिफ्ट वाला सिग्नल कब मिलेगा, जब आप ऑड नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर का यूज़ करेंगे। किस, किसका यूज़ करेंगे, ऑड। जैसे मान लीजिए तीन का यूज़ कर रहे हैं तो आपको 180 डिग्री फेज शिफ्ट मिलेगा। इनपुट और आउटपुट का फेज जो है वो सेम नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर दो का यूज़ करते हैं, मतलब इवन नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर का यूज़ करते हैं, तो आपको फेज शिफ्ट नहीं मिलेगा। इवन नंबर जब होगा तो जीरो डिग्री या 360 डिग्री का फेज शिफ्ट मिलेगा, जो कि आइडेंटिकल होता है, सेम होता है। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, एम्पलीफाई कर सकते हैं। भाई जितना ज़्यादा ट्रांजिस्टर लगाएंगे एम्पलीफिकेशन उतना ज़्यादा होगा, उतना ज़्यादा एम्पलीफिकेशन होगा।
तो हम लोग क्या कर सकते हैं, बहुत सारे कॉमन एमिटर amplifier को लगा सकते हैं। When the number of stages are even the output will be in phase, और जब, अ, क्या होगा, ऑड होगा तो आउटपुट और इनपुट क्या होगा, आउट ऑफ फेस होंगे। कितने आउट ऑफ फेस, 180 डिग्री, 180 डिग्री जो हम जानते हैं कॉमन एमिटर में होता है। तो यहाँ तक तो हम लोग working भी समझ चुके हैं भाई। अब हम लोग क्या समझेंगे, हम लोग समझेंगे कि भैया ये कितने रेंज में काम करता है, किस फ्रीक्वेंसी पे काम करता है, इसको समझेंगे, फिर एडवांटेज डिसएडवांटेज समझेंगे। तो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स क्या होता है rc coupled amplifier का, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स का मतलब क्या होता है इसको समझिए। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स का मतलब ये है कि amplifier का गेन, amplifier का गेन मतलब कि ये वीक को कितना स्ट्रॉन्ग किया तो वो उसका गेन हो जाता है। वीक को स्ट्रॉन्ग बनाने की कैपेबिलिटी को हम गेन कहते हैं। तो amplifier का गेन और उसके फ्रीक्वेंसी के बीच में ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग ग्राफ प्लॉट करेंगे। अब देखिए हम ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं तो हमें क्या मिल रहा है, ये फ्रीक्वेंसी देखिए यहाँ पे हमने ज़ीरो से लेके बहुत सारी फ्रीक्वेंसी ली हुई है, 20 किलो हर्ट्ज़ और उससे ज़्यादा तक, 50 हर्ट्ज़ और उससे ज़्यादा तक फ्रीक्वेंसी हमने ली हुई है। तो हमने ये देखा कि 50 हर्ट्ज़ से और 20 किलो हर्ट्ज़ के बीच में जो है वो हमें गेन जो है, वोल्टेज गेन जो है वो कांस्टेंट मिल रहा है। क्या मिल रहा है, कांस्टेंट वोल्टेज गेन मिल रहा है 50 हर्ट्ज़ से 20 किलो हर्ट्ज़ के बीच में, ये हमें मिल रहा है। लेकिन अगर हम लो फ्रीक्वेंसी की बात करें, 50 हर्ट्ज़ से लो फ्रीक्वेंसी, तो वहाँ पे गेन जो है कांस्टेंट नहीं मिल रहा है। 20 किलो हर्ट्ज़ से ज़्यादा की फ्रीक्वेंसी पे वहाँ पे भी हमें गेन कांस्टेंट नहीं मिल रहा है, वहाँ पे वोल्टेज गेन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो लो और हाई फ्रीक्वेंसी पे वोल्टेज गेन डिक्रीज होता है, और मिड फ्रीक्वेंसी यानी 50 हर्ट्ज़ से 20 किलो हर्ट्ज़ के बीच में जो फ्रीक्वेंसी रहती है उस पर क्या होता है, हमें स्टेबल कह सकते हैं या फिर कांस्टेंट कह सकते हैं। तो कांस्टेंट गेन हमें मिलता है इसके बीच में। इसको हम लोग बैंड विड्थ भी कहते हैं। तो इसका अगर आपको कोई बैंड विड्थ पूछे ये rc coupled का कितना होता है, तो 50 हर्ट्ज़ से 20 किलो हर्ट्ज़ के बीच में इसको ऑपरेट कराते हैं ज़्यादातर हम लोग। अब हम लोग समझेंगे कि भाई लो फ्रीक्वेंसी पे ऐसा क्या हो रहा है कि ये नहीं मतलब कांस्टेंट गेन दे पा रहा है और हाई फ्रीक्वेंसी पे ये कांस्टेंट गेन नहीं दे पा रहा है, ऐसा क्या रीज़न है। तो लो फ्रीक्वेंसी की समझते हैं। तो लो फ्रीक्वेंसी, अच्छा ये भी समझेंगे कि भाई मिड वाले पे क्यों हमें कांस्टेंट गेन मिल रहा है, ये भी समझेंगे। तो सबसे पहले लो का समझते हैं। लो फ्रीक्वेंसी यानी 50 हर्ट्ज़ के नीचे, 50 हर्ट्ज़ के नीचे देखिए क्या होता है, इसमें कैपेसिटर लगे हुए हैं बहुत सारे, ठीक है। तो आपने पढ़ा है एक्सी जो होता है वो होता है one by omega C, one by omega C आप पढ़ चुके हैं। ओमेगा जो होता है वो टू पाई एफ होता है, यानी फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का टर्म आ रहा है। तो फ्रीक्वेंसी और कैपेसिटिव रिएक्टेंस जो है वो एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो अगर फ्रीक्वेंसी कम होगी तो एक्सी जो होगा वो ज़्यादा होगा। तो capacitive reaction XC is inversely proportional to the frequency. At low frequency the reactance is quite high. Low frequency पे रिएक्टेंस जो होगा काफ़ी ज़्यादा होगा कैपेसिटर का। तो रिएक्शन, रिएक्टेंस जो होगा इनपुट कैपेसिटर का भी ज़्यादा होगा, कपलिंग कैपेसिटर का भी ज़्यादा होगा। तो इससे क्या होगा, small part of the signal is allowed, केवल small part of the signal he allow होंगे। अब जब small part of signal allow होंगे तो हमें कांस्टेंट गेन कहाँ मिलेगा, नहीं मिलेगा। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि जो क-, हमारा ये होता है सीई, यानी कि एमीटर का जो कैपेसिटर होता है, बाईपास कैपेसिटर जिसको हम बोलते हैं, उसका भी रिएक्टेंस बहुत ज़्यादा होगा लो फ्रिक्वेंसी पे।
तो इससे क्या होगा, it can not shunt the emitter resistance effectively, तो ये इसको पास नहीं करा पाएगा इफेक्टिवली। तो इसीलिए भाई क्या होता है कि वोल्टेज गेन कांस्टेंट नहीं होता है लो फ्रीक्वेंसी पे। हाई फ्रीक्वेंसी पे समझते हैं कि क्यों नहीं होता है voltage gain constant, high frequency पे क्यों नहीं होता है। तो हाई फ्रीक्वेंसी अबव ट्वेंटी, देखिए यहाँ पे क्या होता है, फ्रीक्वेंसी अगर ज़्यादा है तो क्या होगा, एक्सी लो होगा, ठीक है। ये अगर नीचे वाला ज़्यादा तो ऊपर वाला कम होगा, तो यहाँ पे हाई फ्रीक्वेंसी पे तो यही होगा, हाई फ्रीक्वेंसी पे तो यही होगा, एक्सी जो होगा लो होगा हाई फ्रीक्वेंसी पे। तो कैपेसिटर जो होगा एक शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा। शॉर्ट सर्किट मतलब a path of low resistance, उसकी तरह बिहेव करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, लोडिंग इफेक्ट बढ़ जाएगा नेक्स्ट स्टेज का। अब लोडिंग इफेक्ट क्या होता है, लोडिंग इफेक्ट मतलब ये होता है कि पावर कंज्यूम जो होगा वो रेजिस्टेंस वगैरह के रेजिस्टेंस के द्वारा ज़्यादा किया जाएगा। तो पावर कंज्यूम जब ज़्यादा किया जाएगा तो क्या होगा, वोल्टेज रिड्यूस हो जाएगा, वोल्टेज गेन रिड्यूस हो जाएगा। तो इसीलिए भैया हाई फ्रीक्वेंसी पे क्या होता है, कांस्टेंट गेन नहीं मिलता है क्योंकि वोल्टेज रिड्यूस हो जाता है। समझ चुके हैं हम लोग। अच्छा, मिड फ्रीक्वेंसी पे क्यों होता है, क्योंकि मिड फ्रीक्वेंसी पे देखिए इसलिए होता है कि मिड फ्रीक्वेंसी पे अगर हम ये बढ़ाते हैं तो ये, अगर ये बढ़ाते हैं तो ये हमारा डिक्रीज़ होगा, ये डिक्रीज़ होगा तो ये बढ़ा दें। तो मिड फ्रीक्वेंसी पे क्या होता है कि बैलेंस हो जाता है किसी तरीके से, और कपलिंग कैपेसिटर भी है हमारा, तो मिड फ्रीक्वेंसी पे बैलेंस बना होता है, इसलिए मिड फ्रीक्वेंसी पे कांस्टेंट गेन दे पाता है और हाई और लो पे नहीं दे पाता है। उसका रीज़न मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। अब हम लोग इसके डिसएडवांटेज, एडवांटेज और एप्लीकेशन को समझते हैं। तो डिसएडवांटेज इसका सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जानना, ये अनसुटेबल है लो फ्रीक्वेंसी के लिए as well as high frequency, high frequency के लिए भी है, आप यहाँ पे लिख सकते हैं। Narrow bandwidth when compare to JFET, bandwidth मतलब जो है इसका कम है, फिफ्टी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज वैसे बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर हम जेफेट से कंपेयर करें, जेफेट amplifier यानी जंक्शन फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर से, तो उसके हिसाब से इसका बैंडविड्थ कम है। मॉइस्चर सेंसिटिव होता है, आ, ये क्या होता है, अगर मॉइस्चर लग गया इस डिवाइस पे हमारे तो क्या होता है कि नॉइसी हो जाता है। नॉइसी मतलब अन, अनवांटेड सिग्नल इसमें आ जाते हैं टाइम के साथ में। तो ये इसके डिसएडवांटेज। एडवांटेज क्या है, सर्किट सिंपल है भाई, लोअर कॉस्ट का रहेगा क्योंकि इसमें ट्रांजिस्टर और कुछ कैपेसिटर और रजिस्टर से हमारा बन जाता है, जो सस्ता है, लोअर कॉस्ट का है। फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स RC amplifier का क्या होता है, कांस्टेंट होता है वाइड रेंज तक, तो ये सूटेबल है ऑडियो एप्लीकेशन के लिए भी। It becomes more compact with the upgrading technology. अगर हम, अ, समय के साथ में अपग्रेड करते हैं, जैसे मोबाइल को अपग्रेड करते हैं, लैपटॉप को अपग्रेड, तो इसको अपग्रेड करेंगे तो ये क्या होता जाएगा, छोटा होता जाएगा, कॉम्पैक्ट होता जाएगा, तो बेहतर है। अब हम लोग समझते हैं इसके एप्लीकेशंस को और करते हैं इस वीडियो को फिनिश। तो यहाँ पे देखिए, application widely used as voltage amplifier, voltage gain करता है तो वोल्टेज amplifier की तरह यूज़ करते हैं। RF communication, radio frequency communication में यूज़ करते हैं, ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन में यूज़ करते हैं, रेडियो और टीवी रिसीवर की तरह इसको यूज़ करते हैं as small signal amplifier. Radio TV receiver में एक स्मॉल सिग्नल amplifier की तरह हम लोग यूज़ करते हैं इसको। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर हो गई। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.